हेलो एंड welcome दोस्तों, Dip Electronics LAB में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं रिपेयर करूंगा इस 14 इंच टीवी को। इस टीवी के अंदर क्या फॉल्ट है ये मैं आपको बताऊंगा और उस फॉल्ट को किस तरीके से दूर करेंगे ये भी मैं आपको प्रैक्टिकली दिखाऊंगा इसी वीडियो के अंदर। तो देखिए हमारे पास एक आइकॉनिक का 14 इंच टीवी है जो कि असेंबल टीवी है, ये कोई ब्रांडेड टीवी नहीं है। इसके अंदर जो मदरबोर्ड और पैनल्स लगा हुआ है ये असेंबल टीवी का मदरबोर्ड यानी कि यूनिवर्सल टाइप का इसके अंदर मदरबोर्ड लगा हुआ है। तो इसको अंदर जो फॉल्ट है सबसे पहले आप देख लीजिए, इसके अंदर जो फॉल्ट है कि इसका जो हाफ साइड है, इस हाफ साइड में पिक्चर आ रहा है, साउंड भी आ रहा है, इसका बैकलाइट भी सही है, लेकिन दूसरे साइड यानी कि उस साइड के में कोई भी जो पिक्चर है वो नहीं बन रही है। तो इसके क्या पीछे क्या कारण हो सकता है इसको खोलने के बाद ही पता चलेगा, लेकिन इसके ऊपर से आपको पता चलेगा कि एक साइड में सही आ रहा है और एक साइड में नहीं आ रहा है। इसका मतलब है कि इस पैनल का दो पार्ट में डिवाइड किया हुआ है, एक साइड इधर का पार्ट और दूसरे साइड उधर का पार्ट, यानी कि इसके अंदर जो एफ एफ सी केबल के ज़रिए दोनों साइड को कनेक्शन किया रहता है टीकॉन बोर्ड के ज़रिए या कोई दूसरा प्रोसेस के ज़रिए। तो अब हम इसको खोलेंगे और खोलने के बाद ही पता चलेगा कि इसका अंदर जो पैनल लगा हुआ है वो पैनल का टाइप किस प्रकार के है। जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हो कि इस टीवी के अंदर जो 39 इंच का पैनल लगा हुआ है, इस पैनल में दो डिवाइड किया हुआ है। एक साइड में देख सकते हो यहाँ पे एक पीसीबी छोटा सा दिख रहे होंगे आपको, और दूसरे साइड यहाँ पे एक सा बड़ा सा पीसीबी आप देख रहे होंगे, यानी कि ये हमारा मेन पीसीबी हो गया और दूसरे साइड को चलाने के लिए ये हमारा एक पीसीबी हो गया। और इन दोनों पीसीबी के अंदर एक केबल लगा हुआ है देखिए। और मैं आप लोगों को बताया था कि मैंने इस टीवी को रिपेयर कर चुका हूँ और किस तरीके से रिपेयर किया हूँ ये आपको दिखाता हूँ। ये जो हमारा केबल देख रहे होंगे एफ एफ सी केबल, ये केबल अंदर से ब्रेक हो चुका था, कनेक्शन ब्रेक हो चुका था, मतलब इस साइड से इस साइड में जो हमारा वोल्टेजेस जाएंगे वो नहीं जा पा रहा था। तो यहाँ पे देखिए इस साइड में थोड़ा सा जो कनेक्शन है ये कनेक्शन बिल्कुल सही था, और लेकिन नीचे का जो कनेक्शन था वो सारे के सारे ब्रेक हो चुका था। तो मैं इसको मॉडिफाई किया हूँ। मॉडिफाई किस तरीके से किया हूँ आपको दिखा देता हूँ। माइक्रोस्कोप के ज़रिए इसको मैं मॉडिफाई किया हूँ।
जैसे कि दोस्तों आप लोग देख सकते हो कि कैसे मैंने माइक्रोस्कोप के मदद से हर एक पॉइंट का जो कनेक्शन है मैंने किस तरीके से किया हूँ। और आप लोग ये जो वीडियो फुटेज देख रहे होंगे ये मैं 800 गुना तेज़ी से चला रहा हूँ, क्योंकि जब मैं इसको माइक्रोस्कोप के ज़रिए कर रहा था ये काम बहुत टाइम लग, लग गया था। तो मैं लास्ट का जो 3 या 4 कनेक्शन मैंने किया था उसी का ही मैं आप लोगों को ये वीडियो फुटेज दिखा रहा हूँ कि कितना मेहनत लगता है इस तरीके का modification करने के लिए। तो अगर आप बिना माइक्रोस्कोप के ज़रिए करने जा रहे हो तो ये नहीं होगा, मैं 100% श्योरिटी के साथ कह सकता हूँ, क्योंकि जब आप इसको करोगे तो आप बहुत ही छोटा सा माइनर सा ये आपका पॉइंट देखने को मिलेगा। और इसके लिए जो बीट मैं इस्तेमाल किया हूँ बहुत ही पतला सा बीट मैंने इस्तेमाल किया हूँ, जो कि शायद आपको मार्केट से आसानी से नहीं मिलेगा। ये बीट आपको जो।
जो वेरिएबल सोल्डरिंग आयरन होता है उसके ज़रिए आप कर पाओगे, नहीं तो आपको ये बहुत ही दिक्कत का सामना करना पड़ेगा। और आपको डिस्प्ले पे ये जो टाइम दिख रहा है ये माइक्रोस्कोप का टाइम है, क्योंकि मैंने जब इसको रिकॉर्डिंग करा था उसको चेंज नहीं किया था।
तो दोस्तों आपने देख लिया कि हमने इस एफएफसी केबल को किस तरीके से मॉडिफाई किया हूँ। तो चलिए अब मैं इसको पैनल के अंदर लगाता हूँ और देखता हूँ कि हमारा ये जो टीवी है वो ठीक होता है या नहीं। तो दोस्तों हमने सही से इस एफएफसी केबल को लगा दिया हूँ और अब मैं इसको ऑन करके आपको दिखाता हूँ इसके अंदर पिक्चर आता है या नहीं। तो जैसे ही दोस्तों आप देख सकते हो कि आधा जो हमारा पिक्चर आ रहा था अभी बिल्कुल सही सलामत बिल्कुल ओके आ रहा है। और इसके अंदर दोस्तों और एक फॉल्ट है, ये कि स्लो मोशन का प्रॉब्लम है। ये दूसरा फॉल्ट है जो कि आपको नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा, क्योंकि ये जो अभी स्लो मोशन का प्रॉब्लम आ रहा है, यानी कि कोई भी हम इसको अंदर प्रेस करेंगे तो सारे के सारे थोड़ी देर में आएंगे, यानी कि स्लो मोशन का प्रॉब्लम। देखिए मैं यहाँ पे इनपुट प्रेस कर रहा हूँ, यहाँ पे इनपुट प्रेस किया और अब देखिए यहाँ पे कितना बाद ये देखिए मतलब रिस्पॉन्स थोड़ा देर में आ रहा है। और इसके अंदर हम वीडियो चलाएंगे वो भी स्लो मोशन में ही चलेगा। इसलिए हम क्या करेंगे, इसका रिपेयरिंग करने का जो प्रोसेस है दूसरा फॉल्ट है, इसलिए हम दूसरे वीडियो के अंदर दिखाएंगे। दोस्तों I think आपको पता चल गया होगा कि अगर आपके टीवी के अंदर इस तरीके का एफएफसी केबल ब्रेक हो चुका है, ख़राब हो चुका है, मार्केट से नहीं मिल रहा है, तो आपको किस तरीके से उसको मॉडिफाई करके ठीक करना होगा। अगर आपके पास माइक्रोस्कोप नहीं है और आप चाहते हो इसे एफएफसी केबल को मॉडिफाई करना, तो आप हमारे को हमारे जो सर्विस सेंटर है, हमारे जो लैब है, उस लैब पे आप भेज सकते, कुरियर के ज़रिए आपको उसको रिपेयर करके भेज दूंगा, यानी कि उसको जो मॉडिफिकेशन प्रोसेस है उस प्रोसेस को ज़रिए आपको भेज दूंगा। तो देखा दोस्तों हमने किस तरीके से टीवी का जो एफएफसी केबल है उसको मॉडिफाई करके किस तरीके से ठीक किया हूँ। I think आपको ये वीडियो बहुत ही पसंद आया है। अगर पसंद आया है तो लाइक जरूर कीजिएगा, और अगर आपके मन में किसी भी चीज़ को लेकर किसी भी प्रकार के सवाल या सुझाव है तो नीचे कमेंट करके आप बता सकते हो, मैं आपका रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा। और अगर किसी भी टॉपिक के ऊपर वीडियो देखना चाहते हो तो वो भी आप नीचे कमेंट करके हमें बता सकते हो, उसके ऊपर बहुत ही जल्द वीडियो बना के आपको पेश करूँगा। तो इस वीडियो को अपने सारे टेक्नीशियन दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि उन लोगों को भी पता चले कि किस तरीके से एफएफसी केबल को मॉडिफाई करके ठीक किया जाता है अगर वो मार्केट से नहीं मिलता है तो, क्योंकि ये बहुत ही टाइम टेकिंग का जो प्रोसेस होता है, बहुत टाइम लगता है, लगभग दो तीन घंटा लग जाता है इस modification प्रोसेस को करने के लिए। अगर आपको मार्केट से नहीं मिल रहा है एफएफसी केबल तो इस तरीके से आप ठीक करके अपने टीवी को ठीक कर सकते हो। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही, हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए wish you all the best.